नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं यश राज तिवारी आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं प्रोफ़ेशनल एस्ट्रोलॉजी पर। आज मैं आप सभी के सम्मुख उपस्थित हुआ हूं वर्ष 2024 के वार्षिक राशिफल को लेकर। वार्षिक राशिफल 2024 की हमारी एक सीरीज चल रही है जिसमें हम मेष राशि से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि एवं लग्नों के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है उनका आने वाला वर्ष 2024, इस विषय में चर्चा करने को जा रहे हैं। इस वार्षिक राशिफल को आप अपनी चंद्र राशि या लग्न के आधार पर देख सकते हैं। आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे होते हैं वही आपकी चंद्र राशि या जन्म राशि के नाम से जानी जाती है और आपकी जन्म कुंडली जिस भी राशि से प्रारंभ होती है वो आपका लग्न होता है। यदि आप अपने लग्न एवं राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। प्रिय दर्शकों, इसके पहले भी मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि जो राशिफल होता है वो ग्रहों के गोचर पर निर्भर करता है। गोचर यानी कि वर्तमान समय में आकाश में ग्रहों की प्लेसमेंट, और गोचर मौसम की तरह होता है, यानी कि यदि आपकी जन्म कुंडली की प्लेनेटरी पोजीशन अच्छी है, महादशा, अंतरदशा एवं प्रत्यंतर दशा अच्छी चल रही है तो आपको गोचर का श्रेष्ठ परिणाम देखने में मिलता है। यदि आपकी जन्म कुंडली में दशाएं अच्छी नहीं चल रही हैं, आपका समय जन्म कुंडली के आधार पर ठीक नहीं चल रहा है, तो आपको गोचर का बहुत ज़्यादा श्रेष्ठ परिणाम देखने में नहीं मिलता। आप अपनी जन्म कुंडली को यदि प्रॉपरली अध्ययन कराना चाहते हैं व्यक्तिगत रूप से, तो आप इस वीडियो के नीचे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप के माध्यम से हमारे कार्यालय में संपर्क कर सकते हैं। साथ ही साथ यदि आपकी जन्म कुंडली में महादशाएं, अंतरदशाएं, प्रत्यंतर दशाएं अच्छी चल रही हैं, आपका समय आपकी जन्म कुंडली की दशाओं के हिसाब से अच्छा चल रहा है, तो इस गोचर काल में या इस राशिफल में मैं जो चीज़ें अच्छी बता रहा हूँ वो बढ़ चढ़ करके आपके साथ में अच्छी होंगी, शुभ प्रभाव देने वाली होंगी। और जो मैं चीज़ें बुरी बता रहा हूँ वो बुरी चीज़ों के प्रभाव में काफ़ी हद तक कमी आपको देखने में मिलेगी। और यदि आपकी जन्म कुंडली की दशाएं अच्छी नहीं चल रही हैं या जन्म कुंडली की महादशा, अंतरदशा, प्रत्यंतर दशा के हिसाब से आपका समय ठीक नहीं चल रहा है, तो जो मैं शुभ प्रभाव इस गोचर, इस राशिफल में बताने जा रहा हूं आपके लग्न एवं राशि के आधार पर, उनके शुभ प्रभावों में कमी आएगी और जो मैं बुरे प्रभाव बताने जा रहा हूं वो बुरे प्रभाव आपको बढ़ चढ़ करके देखने में मिलेंगे। साथ ही साथ इस राशिफल के कार्यक्रम में अंत में किस तरह के उपाय उनको करना चाहिए जिससे जो परेशानियां हैं उसको कम किया जा सके और जो शुभ प्रभाव है उनमें वृद्धि की जा सके, उसकी भी चर्चा हम अंत में करेंगे। तो आप इस वीडियो के साथ में अंत तक जुड़े रहिए। यदि आप इस चैनल को देखते हैं और इस चैनल पर आने वाले कार्यक्रम आपको पसंद आते हैं तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और लोगों के साथ में शेयर करिए ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किए जाते हैं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आज हम चर्चा प्रारंभ करते हैं राशियों के क्रम में चौथी राशि अर्थात कर्क राशि। तो आज का ये वार्षिक राशिफल कर्क लग्न एवं कर्क राशि के जातकों के लिए होने जा रहा है।
अब हम कर्क लग्न एवं कर्क राशि के जातकों के लिए देखें तो देवगुरु बृहस्पति भाग्येश होकर के दशम स्थान में मेष राशि में गोचर कर रहे हैं जनवरी 2024 से मई 2024 तक के लिए। दशम भाव में बैठे हुए देवगुरु बृहस्पति ये आपके कार्यक्षेत्र में उत्थान को ही प्रदर्शित कर रहे हैं। मतलब जनवरी से लेकर के मई मंथ तक आपको आपके कार्यक्षेत्र में उत्थान मिल सकता है। यदि आप बहुत लंबे समय से प्रमोशन के लिए परेशान थे तो जनवरी से लेकर के मई मंथ के बीच में आपके प्रमोशंस हो सकते हैं। प्रमोशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, कार्यक्षेत्र के पॉइंट ऑफ व्यू से देवगुरु बृहस्पति का दशम भाव में गोचर करना श्रेष्ठ दिखाई पड़ता है। षष्ठपति बने हुए गुरु दशम भाव में गोचर कर रहे हैं तो संभावनाएं हैं कि आपके कार्यक्षेत्र में आपके खिलाफ षड्यंत्र रचा जाए या आपके लिए लोग प्रतिस्पर्धा की भावना रखें, आपको अन्य लोगों से कम्पीट करना पड़े, परंतु अंततोगत्वा उसमें आपकी ही विजय होती हुई दिखाई पड़ रही है। वो विद्यार्थी जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे थे उनके लिए ये समय जो है जनवरी से लेकर के मई मंथ तक का ये काफ़ी फेवरेबल होने वाला है। सूर्य के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो मिड मार्च से लेकर के मिड जून और मिड अगस्त से लेकर के मिड अक्टूबर तक का समय आपके लिए काफ़ी हद तक फायदा देता हुआ दिखाई पड़ रहा है आपके सरकारी नौकरी को लेने के लिए। यदि आप सरकारी नौकरी में हैं या प्राइवेट नौकरी में भी हैं तो किसी भी तरह के प्रमोशन के लिए, तो स्पेशली आप मान के चलिए कि गुरु के चलते मई तक और सूर्य के चलते मार्च से जून और अगस्त से अक्टूबर के बीच में आपका जो समय है वो फेवरेबल होने वाला है। दशम भाव में बैठे हुए गुरु जो कि आपके लिए भाग्येश बनते हैं, उनकी दृष्टि धन भाव पर पड़ेगी। इसके चलते यदि आप धन संचित करना चाह रहे थे तो धन संचित में आपको मदद मिल सकती है गुरु के गोचर काल में। साथ ही साथ कुटुंबी जनों के बीच में यदि किसी चीज़ को लेकर के मतभेद था तो वो भी सुलझता हुआ दिखाई दे रहा है। आपकी वाणी में एक अलग तरह का निखार, जो आप बात करें तो आपकी ज्ञानमयी वाणी देखने में दिखाई पड़ रही है या आती हुई इस समय पर दिखाई देती है। चतुर्थ भाव पर गुरु की दृष्टि पड़ने के चलते यदि आप कुछ आपके पास में प्लॉट था, आप उस पर मकान बनाना चाह रहे थे तो वो हो सकता है। यदि आपका सिंगल स्टोरी मकान था तो उस मकान की हाइट बढ़ सकती है, आप डबल स्टोरी मकान बना सकते हैं। साथ ही साथ यदि आप कोई संपत्ति खरीदना चाह रहे थे, भूमि, भवन और वाहन के सुखों को लेकर के जनवरी से लेकर के मई मंथ 2024 का आपके लिए लेकर के आ रहा है। माता के सेहत में यदि कोई परेशानी थी तो उस परेशानी में भी कमी आती हुई दिखाई देती है। साथ ही साथ गुरु की जो नौवीं दृष्टि है वो जन्म कुंडली के षष्ठ भाव पर पड़ेगी तो पेट जन्य रोग तो आपको देगी, परंतु वो वहां से सुरक्षा भी आपकी करेगी। तो अगर आप अपने खान पान पर खान पान पर यदि आप नियंत्रण रखते हैं तो पेट जन्य रोग बहुत ज़्यादा होते हुए मुझे आपके लिए नहीं दिखाई पड़ते। इसके बाद में मई 2024 के बाद में गुरु राशि परिवर्तन करके वृषभ राशि में जाएंगे और भाग्यपति बनकर के गुरु लाभ भाव में संचरण करेंगे, तो ये आपके लिए मल्टीपल सोर्सेज ऑफ इनकम को क्रिएट करने वाले हैं। धन आगमन के योग मई मंथ के बाद में कर्क लग्न एवं कर्क राशि के जातकों के लिए बनने जा रहे हैं।
ग्यारहवें भाव में संचरण कर रहे हुए देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि तीसरे भाव पर पड़ेगी तो पॉजिटिव साइड में आपका पुरुषार्थ होगा, व्यर्थ का आपका पुरुषार्थ नहीं होगा। और जब आप पुरुषार्थ करेंगे पॉजिटिव वे में आपके पुरुषार्थ में वृद्धि होगी और उस पुरुषार्थ के ज़रिए आपको अच्छा धनागमन होता हुआ दिखाई पड़ता है। पॉसिबिलिटी है कि बड़े भाई बहनों के साथ में कुछ हद तक संबंध आपके खराब हो जाएं, लेकिन उसके बाद भी अगर हम आर्थिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, भौतिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, तो गुरु का गोचर ग्यारहवें भाव में मुझे बहुत अच्छा दिखाई पड़ता है। देवगुरु बृहस्पति की सातवीं दृष्टि आपके पंचम भाव पर पड़ेगी तो वो जातक जो अपने संतान को लेकर के चिंतित थे, संतान की शिक्षा को लेकर के परेशान थे, स्वयं की शिक्षा को लेकर के परेशान थे, तो उस परेशानी में कमी आपको देखने में मिलेगी मई 2024 के बाद से, या उस परेशानियों का समापन भी यदि आपकी जन्म कुंडली में स्थिति बनती है तो हो सकता है। यदि आपको संतान का सुख प्राप्त नहीं था तो मई 2024 के बाद में आपको प्रयास करना चाहिए संतान के सुख को लेकर के। कर्क लग्न एवं कर्क राशि के जातकों के लिए अगला वर्ष मई के बाद में आ रहा है। वो लोग जो आईवीएफ के लिए प्रयासरत थे, आईवीएफ कराना चाह रहे थे, तो वो मई 2024 के बाद में करा सकते हैं। साथ ही साथ यदि आप किसी चीज़ की शिक्षा हासिल कर रहे थे या उस शिक्षा में आपका मन नहीं लग पा रहा था, कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे थे, तो कंसंट्रेट होने का भी योग, प्रॉपरली किसी चीज़ में आप किसी शिक्षा में आपका मन लग सकता है। मंत्र इत्यादि की यदि आप सिद्धि करना चाहते थे तो उसके लिए मई मंथ के बाद का समय अच्छा होगा, क्योंकि कर्क लग्न और कर्क राशि एक साधनात्मक लग्न में आता है और अगर आप मंत्र सिद्धि इत्यादि की तरफ में, धर्म कर्म में आपकी रुचि मई मंथ के बाद में गुरु के गोचर परिवर्तित करते ही बन जाएगी। गुरु की दृष्टि जन्म कुंडली के सप्तम भाव पर पड़ने के चलते वो दर्शक, वो जातक जिनका विवाह नहीं हुआ था, उनके विवाह के योग बन जाएंगे। तो मई मंथ के बाद में आपके विवाह के योग बनने जा रहे हैं, आपको अपने विवाह के लिए प्रयास करना चाहिए। साथ ही साथ यदि आपके दाम्पत्य जीवन में कुछ परेशानियां थी, दाम्पत्य जीवन ठीक नहीं चल रहा था, पति और पत्नी के बीच में क्लेश मतभेद हो रहे थे, तो उन मतभेदों से भी बहुत हद तक राहत देवगुरु बृहस्पति का गोचर जो कि मई 2024 में होने वाला है वो आपको राहत देगा। तो देखा जाए तो देवगुरु बृहस्पति के गोचर काल से कर्क लग्न एवं कर्क राशि के जातकों को मात्र एक परेशानी आती हुई दिखाई दे रही है, वह है पेट जन्य रोग। तो आप अगर अपने खान पान पर नियंत्रण रखते हैं, आप अपनी डाइट का ध्यान रखते हैं, तो जो स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी भी मुझे दिखाई दे रही है उसको भी लेकर के बहुत ज़्यादा चिंता करने की आवश्यकता फिर आपको नहीं रहेगी। इसके बाद में यदि हम राहु और केतु के गोचर काल के विषय में चर्चा करते हैं तो राहु का गोचर नवम में होने जा रहा है और केतु का गोचर पराक्रम भाव में होने जा रहा है। तो नवम भाव में राहु होने के चलते अब देखिए, जब तक गुरु का परिवर्तन नहीं हो जाता मई तक, तब तक तो धार्मिक कृत्यों से राहु आपको यहाँ बैठ करके काटेंगे, धर्म कर्म के कार्यों में आपको तर्क वितर्क कुतर्क करने वाला बनाएंगे। लेकिन जैसे ही गुरु का राशि परिवर्तन हो जाएगा, धर्म कार्यों में आपकी रुचि बढ़ने लगेगी। नवम भाव में राहु होने के चलते पिता के स्वास्थ्य में परेशानी, पिता के साथ में मतभेद हो सकते हैं, तो आपको अपने पिता का सम्मान करना चाहिए। नवम भाव में बैठे हुए राहु की दृष्टि आपके लग्न पर पड़ेगी, जिसके चलते अज्ञात भय से आप ग्रसित हो सकते हैं, फिजूल का टेंशन आपके दिमाग में हो सकता है, ये रहेगा। कंफ्यूजन, भ्रम की स्थिति भी आपके साथ में बनेगी।
तो उस पर आपको नियंत्रण रखने की आवश्यकता है। उसके लिए मैं आपको कुछ उपाय बता दूंगा। पराक्रम भाव पर राहु की दृष्टि पड़ने के चलते आपको ये पराक्रम मेहनत करने के लिए प्रेरित करेगी, तो ये चीज़ भी ठीक दिखाई दे रही है। पंचम भाव पर राहु की दृष्टि पड़ेगी तो जब तक गुरु का परिवर्तन नहीं हो जाता तब तक प्रेम संबंधों के लिए राहु का गोचर काल ठीक नहीं होगा। प्रेम संबंधों में अलगाव की स्थिति भी उत्पन्न हो सकती है, तो आपको अपने क्रोध पर नियंत्रण रखना चाहिए और रिश्तों में गलत फहमियां उत्पन्न होती हुई राहु के गोचर काल में दिखाई देती हैं। गुरु जब परिवर्तित होंगे तो पंचम भाव को देख लेंगे तो वो परेशानियां कम हो जाएंगी, परंतु मई मंथ तक, जनवरी से मई मंथ तक अगर आप किसी रिलेशनशिप में हैं तो वो रिश्ता टूट भी सकता है, तो आपको ध्यान रखना चाहिए। किसी तीसरे के आगमन की वजह से भी परेशानियां हो सकती हैं, तो अपनी आंखों को रिलेशनशिप के दौरान खुला रखें। संतान के चाल चलन पर, संतान की संगति पर भी आपको स्पेशली मई मंथ तक बहुत ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है। रही बात केतु के गोचर की, तो केतु तीसरे भाव में गोचर करेंगे। तीसरे भाव में केतु का गोचर ठीक है, बस आपको अपने अधीनस्थ जो लोग हैं उनका सम्मान करना है। अधीनस्थों के अपमान करने से बचिए। अधीनों को अगर कुछ आवश्यकता पड़ती है तो आप बढ़ चढ़ करके उनकी मदद में हिस्सा लीजिए। बाकी नवम में राहु है तो आपको आपके भाग्य का साथ तो दिला ही देंगे, भले ही थोड़ा विलंबित दिलाएं। लाभ भाव पर केतु की दृष्टि भी ठीक है, लाभ के रास्ते के इस पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने बताया कि ठीक दिखाई पड़ता है। अब रही बात शनि के गोचर काल की, तो कर्क लग्न एवं कर्क राशि के जातकों के लिए अष्टम भाव में शनि का गोचर हो रहा है, जिसको शनि की ढैया के नाम से जाना जाता है। शनि की ढैया कार्य क्षेत्र में बाधाओं को उत्पन्न करती है। अब जैसे गुरु दशम भाव में बैठ करके या लाभ में जाने के बाद में प्रमोशन के, सरकारी नौकरी के, इनके योगों को बना रही थी। अब कार्य क्षेत्र में जैसा मैंने षड्यंत्र कहा गुरु के चलते, तो शनि का अष्टम में बैठ करके दशम को देखना इसमें प्रॉब्लम्स क्रिएट करेगा। अष्टम भाव में शनि होने के चलते नाना प्रकार के रोग आपको हो सकते हैं, दीर्घकालिक रोग आपको हो सकते हैं, तो स्वास्थ्य से संबंधित परेशानियां आपको इस वर्ष में देखने में मिलेंगी, जिसके लिए आपको कुछ उपाय करने चाहिए। आपको अपनी दिनचर्या को नियमित बना करके रखना चाहिए। पहली चीज़, शनि की दृष्टि द्वितीय भाव पर पड़ने के चलते, क्योंकि अभी तो गुरु की दृष्टि भी पड़ रही है, लेकिन जैसे ही गुरु राशि परिवर्तन कर लेंगे तो शनि की दृष्टि द्वितीय भाव पर पड़ेगी, तो कुटुंब के साथ में मतभेद होने प्रारंभ हो जाएंगे। आपकी वाणी में कड़वाहट, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि हमारा जीवन चेन में चलता है, तो जब आप अष्टम भाव में लिए हुए शनि की वजह से मानसिक तौर पर परेशान होंगे, मानसिक अशांति अगर आपको होगी, यदि स्पेशली तब ज़्यादा होगी जब आपकी कुंडली में चंद्रमा पीड़ित है, तो मानसिक रूप से अशांत व्यक्ति ज़्यादातर कड़वा बोलता है, तो वो कड़वा बोलने के चलते आपके कुटुंबी जनों के बीच में आपके संबंध बिगड़ सकते हैं या कुटुंब के साथ में आपके संबंध आपकी वाणी के चलते खराब हो सकते हैं। और शनि की दृष्टि पंचम भाव पर होने के चलते रिसर्च के पॉइंट ऑफ व्यू से तो ये अच्छा है, शिक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा है, खोज करने के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा है, पढ़ाई लिखाई के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा है, परंतु प्रेम संबंधों के लिए और संतान के पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। संतान को लेकर के चिंता या संतान की वजह से छवि धूमिल होने की संभावनाएं भी बनती हैं। तो ये जो पंचम भाव से संबंधित जो मैं आपको परेशानी बता रहा हूँ, प्रेम संबंध वाली, संतान वाली, ये स्पेशली जनवरी से मई तक है। मई मंथ के बाद में गुरु का राशि परिवर्तन होगा तो इसमें कमी आ जाएगी, तो आपको मई तक इस बात का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। और शनि की ढैया से संबंधित जो उपाय हैं वो मैं आपको बताऊंगा, तो उन उपायों को आपको करना है।
रही बात अष्टम भाव में बैठे हुए शनि, वैसे तो वो सप्तम पति होकर के अष्टम भाव में बैठे हुए हैं, तो दाम्पत्य जीवन में भी कुछ हद तक आपको परेशानियों का सामना कराएंगे। लेकिन जैसे ही गुरु राशि परिवर्तन कर लेते हैं तो गुरु की दृष्टि सप्तम पर पड़ जाएगी, तो दाम्पत्य जीवन से संबंधित परेशानियों में भी काफ़ी हद तक कमी आ जाएगी। तो अगर देखा जाए तो शनि की ढैया की वजह से आपके कार्यों की गति विलंबित होगी, काम बनते बनते बिगड़ेंगे, लेकिन मई मंथ के बाद में जैसे गुरु का राशि परिवर्तन होगा बहुत हद तक, काफ़ी हद तक, क्योंकि वो आपके भाग्येश भी शनि की दृष्टि से भी दृष्ट है, तो मई मंथ के बाद में अगर देखा जाए तो 2024 का सेकंड हाफ कर्क लग्न एवं कर्क राशि के जातकों के लिए काफ़ी अच्छा आता हुआ दिखाई दे रहा है। अब शनि के ढैया से संबंधित जो परेशानियां हैं उनके लिए मैं आपको कुछ उपाय बताने जा रहा हूं, उनको आपको नोट कर लेना चाहिए। नित्य प्रतिदिन हनुमान चालीसा का 3 बार पाठ करिए, हनुमान जी की अत्यधिक आराधना करिए और संकट नाशन गणपति स्तोत्र का पाठ करना भी आपके लिए बेनिफिशियल होगा, उसको आप करिए। कर्क लग्न एवं कर्क राशि के जातकों के लिए तो उनके इष्ट देवता भी हनुमान जी ही बनते हैं, तो हनुमान जी की अत्यधिक आराधना करिए। हनुमान जी की आराधना करने से शनिजन्य पीड़ाओं से आपको मुक्ति मिल जाएगी। शनिवार की सायंकाल पीपल के वृक्ष के पास में जाकर के तिल के तेल का दिया भी यदि आप जलाते हैं तो ये शनि के ढैया से संबंधित जो दुष्प्रभाव है उसमें आपको कमी देखने में मिलेगी। यदि स्वास्थ्य से संबंधित आपको ज़्यादा परेशानी होती है तो प्रत्येक माह के किसी एक शनिवार को या चाहे तो 3 शनिवार को आप छायादान करिए। छायादान करना भी आपके लिए काफ़ी हद तक बेनिफिशियल होगा और शनि से संबंधित जो स्वास्थ्य जन्य परेशानियां देखने में मिल रही है उसमें कमी आएगी। इसके साथ ही साथ शुक्रवार के दिन महागौरी के मंदिर में अपनी पत्नी के साथ में जाकर के दर्शन करेंगे तो भी जो दाम्पत्य जीवन से संबंधित परेशानियां आती हुई दिखाई दे रही हैं उसमें काफ़ी हद तक कमी देखने में मिलेगी। तो प्रिय दर्शकों, ये था कर्क लग्न एवं कर्क राशि के जातकों के लिए कैसा होने वाला है वर्ष 2024, उसका एक राशिफल। आशा करता हूं कि कर्क लग्न एवं कर्क राशि के जातक इस राशिफल के कार्यक्रम से संतुष्ट होंगे। यदि आपको ये कार्यक्रम पसंद आता है या इस वीडियो से आपको कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आज के इस कार्यक्रम में बस इतना ही रखते हैं। नमस्कार।